Hello friends, welcome to Constance Mind. My name is Deepak. आज की इस वीडियो में हम आपसे डिस्कस करेंगे Central University के दो न्यू PhD से रिगार्डिंग नोटिफिकेशन तथा एक स्टेट गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी जो कि उत्तर प्रदेश से है, वहाँ से PhD को लेकर अपडेट आई हुई है। दोनों के बारे में इंपॉर्टेंट अपडेट आपको दी जाएगी। यहाँ दिल्ली से एक Central University का एप्लीकेशन का नोटिफिकेशन आ चुका है। दस तारीख से एप्लीकेशन स्टार्ट होगा, तीस अक्टूबर इसकी लास्ट डेट रहेगी। तो सभी चीज़ें इस वीडियो में डिस्कस होंगी, वीडियो को अंत तक देखिएगा। अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिएगा। आगे बढ़ने से पहले आपको अपनी सर्विसेज के बारे में बता देते हैं। अगर आपको Research proposal बनवाना है तो आप हमारे नंबर nine two six zero nine eight double four eight nine पर व्हाट्सएप कर सकते हैं। आपका टॉपिक भी डिसाइड किया जा सकता है, हम आपको टॉपिक भी सजेस्ट करते हैं और प्रपोजल भी आपका बनाएंगे। तो इसके लिए आपको अपना, यदि आपके पास टॉपिक टॉपिक है तो टॉपिक भी बता सकते हैं, अदरवाइज आपको अपना इंटरेस्ट एरिया बताना होगा जिस पर आपका प्रपोजल तैयार किया जाएगा। और अगर आप PhD Entrance PYQ लेना चाहते हैं तो उसके लिए भी लिंक डिस्क्रिप्शन में दिए गए हैं, आप इस नंबर पर व्हाट्सएप भी कर सकते हो, कोई दिक्कत आती है तो। और यहाँ जितने भी PYQ हैं उसमें सब्जेक्ट और Research Methodology दोनों का कंबाइंड भी आपको मिल जाएगा, और आप अगर सिर्फ Research Methodology लेना चाहते हैं तो वो भी मिल सकता है। तो इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, फटाफट जाके आप चेक कर सकते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले जो यूनिवर्सिटी की बात करने जा रहे हैं वो है पूर्वांचल यूनिवर्सिटी। ये उत्तर प्रदेश की एक स्टेट गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी है, VBSPU। ये वीर बहादुर सिंह पूर्वांचल यूनिवर्सिटी है जो कि उत्तर प्रदेश के जौनपुर में है। यहाँ से एप्लीकेशन दशहरे के बाद स्टार्ट होगा, सारी जो प्रक्रियाएं हैं वो स्टार्ट हो गई हैं। यहाँ पर बहुत लोगों ने कई बार इंक्वायरी की है कि आवेदन कब से स्टार्ट होगा, क्योंकि काफ़ी लेट हो चुका है। तो यहाँ पर इक्यावन विषयों में PhD प्रवेश परीक्षा के जरिए यहाँ पर एडमिशन लिया जाएगा, जिसके लिए आवेदन दशहरे के बाद स्टार्ट होंगे। यहाँ पर जो रिक्त सीटें हैं उनकी जानकारी गाइड्स के माध्यम से तथा कॉलेजों या विश्वविद्यालय के डिपार्टमेंट से इकट्ठा की जा रही है, और इस प्रक्रिया को पूरा होने में लगभग दशहरे तक का समय लग सकता है। तो इसी बेस पे ये जागरण में न्यूज़ ये प्रकाशित है, जिसके माध्यम से आपको बताया जा रहा है। और अगली अपडेट आपको दे देते हैं छत्रपति साहू जी महाराज यूनिवर्सिटी कानपुर। ये भी उत्तर प्रदेश की एक स्टेट गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी है। इस इस यूनिवर्सिटी में अभी हाल में ही आप लोगों ने आवेदन किया होगा। इसके लिए जो परीक्षा की तिथि है वो बीस अक्टूबर प्रस्तावित है और दस अक्टूबर से इसके एडमिट कार्ड डाउनलोड किए जाएंगे। ये सात अक्टूबर की नोटिफिकेशन है जिसमें बताया गया है। अगली यूनिवर्सिटी जो है वो उत्तर प्रदेश की ही एक Central University काशी हिंदू विश्वविद्यालय यानी कि BHU। यहाँ पर PhD एडमिशन की प्रक्रिया बहुत जल्दी स्टार्ट हो सकती है। अभी हाल में ही आपने देखा होगा कि बहुत सारे वीडियो बने हैं PhD इंफॉर्मेशन बुलेटिन को लेकर, जो कि दो हज़ार चौबीस का दिखाया जा रहा है, लेकिन बहुत सारे लोगों ने उन्हें उस पर जो वीडियो बनाया उसमें दो हज़ार तेईस के इस बुलेटिन को दिखा रहे हैं। तो दो हज़ार चौबीस का अभी जो एप्लीकेशन है वो स्टार्ट नहीं हुआ है, लेकिन ये प्रक्रिया लगभग बहुत जल्दी शुरू हो सकती है। इसका जो ये नोटिफिकेशन है ये पुराना ही है, जो सत्ताईस मार्च के लिए अपडेट आई थी उसको बताया गया था इसमें। तो अभी PhD के लिए BHU ऑनलाइन वेबसाइट पे किसी भी प्रकार का दो हज़ार चौबीस सेशन के लिए अपडेट नहीं है, ना इन्फॉर्मेशन बुलेटिन कहीं शो हो रही है। तो जैसे ही डिटेल्स आती हैं आपको बताया जाएगा, लेकिन BHU का PhD एप्लीकेशन बहुत जल्दी स्टार्ट होगा। इसमें जो प्रक्रिया होगी वो यही होगी कि जिन्होंने यूजीसी नेट एग्ज़ाम दिया है और वो जो क्वालिफाई होंगे नेट का एग्ज़ाम, चाहे वो जे आर एफ हों या वो नेट के लिए क्वालिफाई होते हैं या ओनली PhD के लिए क्वालिफाई होते हैं, ऐसे सभी कैंडिडेट्स को यहाँ पर डायरेक्ट मोड में आवेदन, डायरेक्ट मोड में एडमिशन लिया जाएगा, उसके लिए आवेदन होगा यहाँ पर, ठीक है। यहाँ पर उस विषय में एंट्रेंस एग्ज़ाम भी लिया जाएगा जिसमें नेट के एग्ज़ाम नहीं होते हैं, ठीक है, ये भी आपको ध्यान रखना है। तो इसके लिए आवेदन में इसीलिए लेट हो रहा है क्योंकि जो यूजीसी नेट का रिजल्ट है वो काफ़ी डिले हो रहा है इस समय। नेट का रिजल्ट अभी तक आया नहीं है। रिजल्ट अगर जल्दी आ जाता है तो आवेदन शुरू होगा, अगर रिजल्ट लेट हो रहा है तो यूनिवर्सिटियाँ इस पर विचार करेंगी और वो हो सकता है कि कुछ दूसरा ऑप्शन निकाल सकती हैं, ठीक है, बट एप्लीकेशन जल्दी शुरू होने की संभावना है। अगली जो यूनिवर्सिटी है वो है जामिया मिल्लिया इस्लामिया। ये एक Central University है, दिल्ली में है। यहाँ से PhD के लिए नोटिफिकेशन आ चुका है। ये PhD का नोटिफिकेशन आप देख सकते हो, एडमिशन नोटिफिकेशन, जो कि आपको यूनिवर्सिटी की वेबसाइट पर दिख जाएगा, आप वैसे भी देख सकते हो यहाँ पर। तो इस नोटिफिकेशन में क्या बताया गया है वो देख लेते हैं। तो जामिया मिल्लिया इस्लामिया का जो ये नोटिफिकेशन है वो पाँच अक्टूबर को आया है और इसमें लिखा गया है ये सेशन 2024-25 के एडमिशन के लिए एप्लीकेशन इनवाइट किया जा रहा है। Online application are invited for admission to PhD program of Jamia Millia Islamia New Delhi for the academic session 2024-25। इसमें जो आप अप्लाई कर पाएंगे वो 10 अक्टूबर से लेकर 30 अक्टूबर तक कर पाएंगे, यानी कि अभी स्टार्ट नहीं हुआ है, ये 10 अक्टूबर को स्टार्ट होगा, ठीक है। The schedule of entrance test will be notified separately. Applicants are advised to regularly visit the university website. तो अभी इस पर सीट की डिटेल्स या प्रॉस्पेक्टस ऐसा कुछ डिटेल आया नहीं है, अभी सिर्फ यही एक नोटिफिकेशन है। अगर 10 तारीख तक नोटिफिकेशन आता है या सीटों की डिटेल्स आती है तो आपको वीडियो बना के बताया जाएगा। अदरवाइज एप्लीकेशन का लिंक 10 तारीख से एक्टिव हो जाएगा और आप डायरेक्ट आवेदन कर पाएंगे। यहाँ पर आवेदन करते समय ही आपको सब्जेक्ट और सीटों की डिटेल्स मिल जाती है, ठीक है। कभी-कभी ऐसा होता है कि यहाँ पर नोटिफिकेशन या प्रॉस्पेक्टस नहीं मिल पाता है, ठीक है। तो ये डिटेल्स थी। तो लगभग हमने आपको तीन यूनिवर्सिटी का बता दिया। जो V B S P U Jaunpur है, यानी कि State University पूर्वांचल की, इसका दशहरे तक एप्लीकेशन स्टार्ट हो सकता है। BHU का एप्लीकेशन अब कभी भी किसी भी दिन स्टार्ट हो सकता है। जे एम आई का ये है जो कि स्टार्ट हो चुका है, और सी एस जे एम यू का हमने बताया कि जो आपका एडमिट कार्ड है वो 10 तारीख से अवेलेबल होगा, ठीक है। तो ऐसी डिटेल्स पाने के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट नोटिफिकेशन के साथ। अगर आपके पास कोई क्वेश्चन है तो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। नमस्कार।